jaiguruji, shukranaguruji. मैं आप सबके साथ एक छोटा सा सत्संग शेयर करना चाहती हूँ। एक बार की बात है, मैं किसी पार्टी में गई तो मैंने अपने कानों में सुई धागा वाले जो टॉप्स होते हैं वो पहने हुए थे। तो क्या हुआ कि वो सुई धागा का एक तरफ का जो था ना, वो नीचे से जो लटक लटकन होती है वो टूट के गिर गई। मैंने बहुत कोशिश करी ढूँढने की, बड़ी मुश्किल से गुरुजी से प्रेयर करती रही तो बड़ी मुश्किल से वो मुझे मिल गई। वो मिल के मिली तो मैंने दोनों टॉप्स दूसरे कान का भी उतार कर एक टिश्यू पेपर में रख लिया और घर ले घर आ गई और घर में आके ना अपने कबर्ड के ड्रॉर में रख दिया। अब मैं रख के भूल गई, मुझे नहीं याद कि मैंने रखा है वहाँ पे। तो थोड़े दिन बाद मैं जब सफाई करने लगी ड्रॉर की तो मुझे लगा ये टिश्यू पेपर क्या पड़ा है यहाँ पे। तो मैंने टिश्यू पेपर को उठाया, एक लिफाफे में डाला और बाकी कुछ कपड़े वपड़े थे और कुछ कागज़ वागज़ थे वो भी उस कपड़े में लिफाफे में डाले ताकि मैं उसको फेंक दूँ। और मैंने उस लिफाफे को रख दिया कि इसको थोड़े दिनों में थोड़ा सा और स्क्रूटनी करके फिर उसके बाद फेंक दूँगी कि कुछ काम का ना चला गया हो या ऐसे ना चला गया हो, तो मैंने ऐसे ही रख दिया। मेरे को बिल्कुल ध्यान नहीं कि उसमें टॉप्स है। तो थोड़े दिनों बाद मैं ऐसे ही बैठे-बैठे मैंने जब देखने संभालने लगी अपने जो टॉप्स वगैरह, तो देखा तो मेरा वो टॉप्स नहीं था। तो मैं सोचने लगी कि मैंने कहाँ रखा है। फिर मुझे याद आया कि वो तो मैंने टिश्यू पेपर में डाला था और टिश्यू पेपर देखा तो वो वहाँ था नहीं। अब मैं गुरुजी से प्रेयर करी जाऊँ, गुरुजी प्लीज़ मेरा मेरा टॉप्स ना गुमे, टॉप्स ना गुमे, सोना गुमना वैसे भी अच्छा नहीं होता। मेरे साथ ये चीज़ पहले भी हो चुकी थी कि एक बार मेरा सोना गुम गया था और अच्छा नहीं हुआ था, तब मैं गुरुजी को फॉलो नहीं करती थी। तो इस बार जब मेरा गुम हुआ तो मुझे लगा, फिर इस बार जब मेरा गुम हुआ तो मुझे बहुत टेंशन हो गई। मैं गुरुजी से प्रेयर करने लगी, गुरुजी प्लीज़ गुम ना हो, प्लीज़ गुम ना हो। फिर मुझे एकदम से याद आया कि मैंने वो जो लिफाफा जो मैंने जिसमें वो टिश्यू पेपर और बहुत सारे कागज़ उस दिन साफ़ करते हुए डाले थे, वो मैंने साइड में कहीं रख दिया था और मैं उसको भूल गई थी स्क्रूटनी करना। फिर मैंने उसको खोल के देखा तो दो महीने ढाई महीने के बाद वो मुझे टिश्यू पेपर और मेरे जो उसके अंदर टॉप्स थे वो वहीं के वहीं मिले। ऐसी है हमारे गुरुजी की महिमा। जय गुरु। सच में ऐसी ही है हमारे गुरुजी की महिमा। गुरुजी हमारा ध्यान हमसे ज़्यादा रख सकते हैं, उनको पता है, वो हमारे आगे आगे चलते हैं, हम तो कोई मुसीबत नहीं आने देते। बस हमारे में कमी बस इतनी है कि हम सब्र नहीं कर पाते और जल्दी से विचलित हो जाते हैं कि पता नहीं क्या होगा, कैसे होगा। लेकिन गुरुजी हमेशा ध्यान रखते हैं। हम कोई चीज़ कैसे भी छोड़ सकते हैं लेकिन वो हमें कभी नहीं छोड़ सकते। वो सबसे ऊपर और सबसे महान हैं। उनके रहते हमारे को किसी चीज़ से डरने की ज़रूरत नहीं है। गुरुजी की में इतनी शक्ति है, इतनी शक्ति है कि वो उनको सब पता है कि हमारे साथ, हमारे लिए क्या अच्छा है, क्या गलत है। हमें शायद नहीं पता चलता और हम जल्दी से वो हो जाते हैं कि हाय ऐसा नहीं हो रहा, वैसा नहीं हो रहा। मन ही मन गुरुजी से कई बार गुस्सा भी हो जाते हैं, पर लेकिन गुरुजी से गुरुजी बहुत अच्छे हैं, बहुत हमारे लिए हमेशा खड़े हैं। jaiguruji, shukranaguruji.